तो Patta gobhi बनाओ ऐसी कि खाने वाले खाएं दो की जगह चार रोटी। टिफ़िन हो या लंच हो, ये सूखी सब्जी एकदम ही परफेक्ट रहेगी। इसे मैंने ख़ास तरीके से बनाया भी है, लेकिन कोई ख़ास चीज़ नहीं डाली है। अब आप बोलेंगे ये क्या डबल बात हो रही है, लेकिन सच बता रही हूँ, जितनी ज़्यादा हमने इस सब्जी को सिंपल रखा है उतना ही ज़्यादा इसमें Patta gobhi का स्वाद आया है और बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी ये सब्जी बनी है। एक बार आप ऐसे बनाएंगे तो हमेशा ही ऐसे ही बनाएंगे। तो चलिए बिना देर किए जल्दी से हम ये हमारी recipe शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने गैस पर एक मोटे तले की कढ़ाई रखी है और इसमें मैं डाल रही हूँ ये दो टेबलस्पून तेल। यहाँ पर आप चाहें तो सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें आगे एक ऐसी चीज़ डालने वाली हूँ जो कि सरसों के तेल के साथ अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए मैंने नॉर्मल रिफाइंड ऑयल ही यहाँ पर इस्तेमाल किया है। जब तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो मैं इसमें डाल रही हूँ यहाँ पर सबसे पहले ये एक टीस्पून कुटा हुआ धनिया के दाने। तो थोड़े से जो धनिया के दाने होते हैं उनको मैंने क्रश कर लिया है और ये इसमें डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर भी आता है और टेस्ट भी आता है। इसी के साथ साथ एक टीस्पून मैंने राई डाली है, एक टीस्पून ये जीरा डाल रही हूँ और इसी के साथ साथ ये दो चुटकी जितना हींग डाल रही हूँ। इसमें हम ज़्यादा मसाले नहीं डालते हैं, तो जो तड़का है वही हमें एकदम फ्लेवरफुल बनाकर तैयार करना है। तो अच्छे से इन चीज़ों को हम थोड़ा पहले फ्राई कर लेंगे और फिर इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ ये दो सूखी लाल मिर्च और इसी के साथ साथ ये सात आठ करी पत्ता इसमें डाल देंगे और इनको भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा लहसुन। तो लहसुन को क्या करेंगे, इस तरह से पतला पतला स्लाइस करके डालेंगे, जो कि बहुत अच्छा भी लगेगा और खाते टाइम मुंह में आएगा वो भी अच्छा लगेगा। तो इसको हम थोड़ा सा कलर आने तक फ्राई करेंगे पहले और उसके बाद इसमें प्याज डालेंगे। तो अभी आप देखिए प्याज को मैंने क्या किया कि इस तरह से पतला पतला स्लाइस करके लिया है। ये Patta gobhi की जैसे ही मैंने कट किया है तो अच्छा लगेगा उसके साथ। और फिर मैंने यहाँ पर ढेर सारी हरी मिर्च ली है, जो कि वैसे तो ज़्यादा तीखी नहीं है, लेकिन इसको ज़्यादा डालने का ये कारण है कि Patta gobhi की इस सब्जी में मैं इस मिर्च के अलावा और कोई भी मिर्च नहीं डालने वाली हूँ। लाल मिर्च या काली मिर्च का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो जो तीखापन है वो हरी मिर्च से ही आएगा। तो आप चाहें तो अपने स्वाद अनुसार मिर्चियाँ यहाँ पर डाल सकते हैं। मैंने ये पाँच छः मिर्चियों को इस तरह से कट करके इसमें डाला है और प्याज और हरी मिर्च को हम थोड़ा सा इसमें भून लेंगे और फिर उसके बाद इसमें डालेंगे एक ज़रूरी चीज़ जो कि हमारी इस Patta gobhi की सब्जी को काफ़ी ज़्यादा खास बनाएगी। तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि थोड़ी सी Chana Dal को पानी में भिगो कर रखा और ये भीगी हुई Chana Dal अब मैंने प्याज के साथ इसमें डाल दी है। थोड़ा आप इसको भिगो देंगे तो ये जल्दी से पक जाएगी और ज़्यादा टाइम नहीं लेगी। तो ये मैंने वन फोर्थ कप भिगोई हुई Chana Dal इसमें डाल दी है और अच्छे से इसको मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे ये हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और इसको हम दो मिनट के लिए पहले थोड़ा सा भून लेंगे।
अब ये बहुत ही एक चटपटा सा बेस बनकर तैयार हुआ है, जिसमें अब आप चाहें तो कोई भी सब्जी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर पत्ता गोभी इसमें डाल रही हूँ। तो मैंने 300 ग्राम पत्ता गोभी को इस तरह से पतला पतला कट करके लिया है और इसको अब हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। इसमें हम जैसे पत्ता गोभी को कट करेंगे वैसे ही पत्ता गोभी की सब्जी भी बनेगी। अगर आपको चाहिए हो कि भरते जैसी एकदम सॉफ्ट सब्जी ये बनकर तैयार हो तो आप पत्ता गोभी को अच्छे से कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। मैंने चाकू से ही इसकी कटिंग की है और अच्छे से सब चीज़ों को मिलाने के बाद इसमें अब हम डालेंगे नमक। तो पत्ता गोभी डालते ही हमें इसमें नमक डाल देना है। मैंने एक टीस्पून से थोड़ा सा कम नमक डाला है, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं। नमक इस टाइम डालने से जो पत्ता गोभी है ये अच्छे से पानी छोड़ देगी। और फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको ढककर पकाएंगे। तो यहाँ पर जो हमारी सब्जी है वो जले नहीं, उसके लिए सावधानी के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो दो टेबलस्पून जितना पानी इस तरह से चारों तरफ हम इसमें डाल देंगे। इससे काफ़ी अच्छी इसमें भाप बनेगी और उससे चना की दाल पत्ता गोभी एकदम अच्छे से पक जाएगी। तो ढक्कन लगाकर धीमी आंच पर अब हम इसको पकने देंगे। कभी भी ज़्यादा मसाले वाली सब्जी नहीं बनानी हो और पत्ता गोभी आपको पसंद भी हो तो एक बार इस तरह से बनाकर देखिएगा। Chana Dal पत्ता गोभी के साथ खाने में अच्छी भी लगती है और ये एक बहुत ही अच्छी इसे वैरायटी भी दे देती है। तो यहाँ पर अब मैं क्या कर रही हूँ कि एक टमाटर मैंने इस तरह से टुकड़ों में कट करके लिया है, ये मैं इसमें डाल रही हूँ। मसाला नहीं बना रही हूँ टमाटर का, सिर्फ पत्ता गोभी के साथ टमाटर के टुकड़े मुझे डालने हैं, तो इस तरह से मैंने इसमें डाले हैं। और फिर ये मैं ले रही हूँ एक tablespoon roasted sesame seeds, यानी कि जो सफ़ेद तिल होते हैं उनको मैंने हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लिया है। भुने हुए तिल डालने से इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है और काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट ये लगती है। तो बस इनको मिला लेंगे और फिर से इनको ढककर पका लेंगे। अच्छे से इसे पकने में सिर्फ आठ से दस मिनट लगेंगे और यहाँ पर आप अपनी पसंद से भी पत्ता गोभी की Cooking कर सकते हैं। जैसे कि कुछ लोगों को पत्ता गोभी थोड़ी सी क्रंची पसंद होती है तो आप उस तरह से इसको पका सकते हैं, या फिर कुछ लोगों को एकदम सॉफ्ट सब्जी चाहिए होती है तो आप इसको बहुत ज़्यादा अच्छे से सॉफ्ट होने तक भी पका सकते हैं। मैंने इसको मीडियम साइड पर रखा है, ना तो बहुत ज़्यादा पत्ता गोभी क्रंची है और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हुई है। इसको और Chana Dal को मैंने खाकर टेस्ट कर लिया है, एकदम परफेक्ट है ये, अच्छे से पक गई है, बिल्कुल भी कच्ची नहीं है। तो बस अभी इसमें मैं डालने वाली हूँ स्पेशल सब्जी मसाला, जिसको कि मैंने घर पर ही बनाया है। ये ऑल इन वन सब्जी मसाला है, जिसको कि हम ग्रेवी वाली सब्जी में या फिर इस तरह की Dry sabji में डाल सकते हैं। सिर्फ आधा चम्मच ये मैंने डाला है और इसका फ्लेवर और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आया है। आप इसकी recipe ज़रूर से देखिएगा और इसे भी बना कर रखिएगा। और बस ये आप देखिए, इसको मैंने अच्छे से गैस की आंच तेज़ करके दो मिनट के लिए भून लिया है और इसका जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है उसको मैंने ड्राई कर लिया है और ये हमारी बहुत ही चटपटी सी पत्ता गोभी Chana Dal बनकर के तैयार है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ये मैंने लिया है एक टेबल स्पून नींबू का रस, ये इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिला लेंगे। अभी हम इसको रोटी के साथ या पराठे के साथ जल्दी से गर्मा-गर्म सर्व करेंगे।
बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस ये गोभी की सब्ज़ी बनकर के तैयार होती है। पत्ता गोभी को बंद गोभी भी कहा जाता है, लेकिन इस तरह से बनाएंगे तो इसके सारे फ्लेवर्स खुल जाएंगे। तो आप इसे बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। और फिर उसके बाद अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Eat yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि हर नई recipe की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। हम नेक्स्ट recipe के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty tasty patta gobhi and thanks for watching Eat Yammiecious.